और अगर आप हमारे चैनल में नए है या सस्क्राइब नहीं किया तो ज़रू सस्क्राइब करें हमारे चैनल हम अच्छे अच्छे वीडियो भी बनाते हैं और बुरे स्टॉक से आपको दूर रखते हैं ताकि आपका पैसा बेस्ट ना हो आए बढ़ते हैं कि और आप इस कंपनी के बारे में बात करेंगे उस कंपनी के नाम है वीगार्ट वीगार्ट की वेबसाइट पर हैं पहले हम इसके प्रोड़क्ट से देखेंगे देखे यहां पे आने पे room heaters, UPS, electric motors, voltage stabilizers, inverters, dubs, solar power systems and inverter, electric and solar water heaters, wires and cables, fans, mixer grinders, induction cooktops, gas stoves, pumps, domestic switch gears, rice cookers, air coolers, others बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो सब के घरों में इस्तेमाल होते हैं और जिस हिसाब से गाउं-गाउं बिजली पहुच रहे पूरे देश में इलेक्ट्रिक सिटी का विस्तार हुआ है तो जो आने वाला समय घर-घर में ये प्रोडक्ट्स और भी कहेंगे पहले क्या होता था कि electricity की इतनी बहुत ज्यादा रीच नहीं थी हमारे देश में आपको ही पता होगा कि यह बहुत बड़ा मुद्दा रहा है हमारी कंट्री में की बहुत कहीं गाओं में कहीं कस्बों में कम समय के लिए बिजली रहती थी तो जो यह घरे लिए उतपाद जैसे कि अब घर घर बि इस्तेमाल होंगे तो जितने सारे प्रोड़ेक्स सब गरों में बिक्री होगी तो और रूम लेक्रिक मोटर बहुत सारे ऐसे उतपाद है के तो कंपनी जबरदस्त है इस कंपनी के नाम है वीगार्ड और हम देखते हैं इसका शेयर प्राइज और मोटा मोटी कुछ इसके फ बनाऊंगे ताकि आपको लंबा ना लगे अब देखिए वी गार्ड इंडिस्ट्री इस लिम्टेड है यहाँ पर जो ब्यस्सी है मार्च 28 2019 को बारा वज के 33 मार्ट पर 227 रुपए 45 पैसे का भाव पर ट्रेड हो रहा है चार रुपए 35 पैसे के आज बढ़ा था है 52 वीक लो बनाया था इसने 169 रुपए 40 पैसे का और हाई था 254 रुपए का जो हाई मुझे लगता कि हाई को जल्दी टच करने वाला है यह बांस बैक जबरस्त किया इसने यह देखिए यहाँ पर सेंटिमेटर में भी लोग कह रहे हैं 100 परसंट भाई का लिजिए तो मार्केट कैफ है 9,695 की जो की एक मिट कैफ है पीए पीए हम आगे देखेंगे और बुक वैल्यू इसकी 17.61 की प्राइस टुबुक है 12.90 की इंडस्ट्री पीए 52 की डिलिवरेबल है 39 पॉसंट की अब देखेंगे दोस्तों हमने यहां पर एक चार्ट खोला हुआ है कि यहां पर आफ मैक्स देखें 2009 में 2009 में इसका भाव जो चल रहा था यहां पर करीब तीन रुपए 78 पैसे से शुरुवात है यहां असपास 3-4 रुपए के लेवल से और चलता गया हर साल डिविडेंट भी आपको देता गया देखें जबर्दस डिविडेंट लगा हुआ है और चलते चलते आज इस लेवल पर आया फिर यहां पर देखें इस्प्लिट हुआ स्प्लिट हुआ कि दसकी झो इसकी फेस विली थी वो एक की रह गई मतलब जो इसका प्रेमियम था वो दस भागों बट गया दस टुकड़े हो गया इसके शेरिव के तो जिनके पास अगर किसीक पास report this includes केजा 2018 वह्यकी बट यही रहती है अर्निंग पर सब आयो रहती है कम यहां से फिर चलता हुए, यहां पर 2017 में इसने एक bonus भी दिया, मतलब जिसके पास 5 shares थे उसको 2 share और additional मिल गए, तो यहां पर bonus भी देना शुरू कर दिया, 2017 से तो जबरदस्त है, हर साल फिर dividend देखी, यहां पर लगाता, line लगा रखी है, और इतने नीचे चला 10 साल पर 2009 से यह हम देखते हैं, देखे, good quality की company है, good quality company sales growth है 11.02 की, EBIT growth है 10.60 की, और net debt equity is too low, यहां पर very expensive valuation पर trade कर रहा है, as per यह data, P ratio इसका 71.27 की, ROC है 25.17 की, और ROE है 16.74 की, financial train raise के flat, अब return पर चलते हैं, देखे, return देख लीजिए पहले, यहां गौर करिए आप, पहले देखे, 10 साल पहले, जिसने एक लाख रुपए लगाए थे, उसके रुपए हो गये हैं, 70 लाख, और उसका एक लाख, 81 लाख सम्ति, उसका 7025 परसेंट की return मिला है, 10 सालों में, इसने 5 लाख लगा होँगे, तो तो करोड़पती बन गया, पाँच सालों में इसने 580 prob impression की return दिया है, जबरदस्थ है, चार सालों में, इसने 200, मतब 1200 probší रिप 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 रिफ हैं, तीन सालों में, 210 के आज-पास की return है, दो सालों में, यहां पर 33 परसेंट की कि दो परसेंट इयर त्रेट में जिन्जें पैसे लगाया थे यहां पर 0.61% की नेगटिव में है शिक्स मुन्थ में फिर जबर दस अठाइस परसेंट से ज्यादा की जो है रिटन है पॉजिटिव और थ्री मन्स में भी नेगटिव में 2% की रिटन वन मन्थ में देखें 10% वन वीक में 33% और 3.85% वन डे में 1.64% की यहां पर पॉजिटिव बढ़ात दिख रहे हैं 10 सालों में इसने तो कमाल कर दिया है दोस्तों इतने अच्छे रिटन्स देने वाली कंपनी है और कंपनी की जो प्रोड़क्स मैंने आपको बता है कि जो आपको 10 सालों में रिटन म मुझे लगता है कि आने वाले समय जो साबसे भारत अपने कंट्री की क्रोध हो रही है वो पांस सालों मिलने की मुझे उमीद है है ना और देखें फनिशल नेट्सल में डाउंसाइड है 0.55% की माइनर और और अबरेटिंग प्रोफिट में भी देखें 9.8.1% की डाउंसा है तो अभी जो रिजल्ट्स आए हैं ऑबिसली थोड़ा सा नेगेटिव में आए हैं माइनर बहुत ज्यादा नहीं छोटी छोटी थोड़े थोड़े से तो उससे होता क्या है कि यह एक अपोच्टिटी एक अगर दिगज कंपनी गुड़ क्वाल्टी कंपनी कि अगर देदने का समय है उसो भरना चाहिए और देखे शेर होल्डिंग परसेंट में देखे 64.15 परसेंट की जो है इनकी होल्डिंग है प्रमोटर्स की और एक भी शेर गिर्वी नहीं है मूचिल फंस की 15 इसकीम पैसे लगा रहे हैं एफाई आइस हैं 79 और इंडिविजुल है इलेक्ट्रिकल से इनको 44.15 परसेंट की आये है एलेक्ट्रॉनिक से 31 परसेंट की आये है था इंकम है इनकी प्राइबेट हाउसेट और 1996 से काम कर रहे हैं देखके मजा आगया रिटन 10 सालों के देखके मजा आगया और उम्मीद करते हैं कि आगे भी जो लोग लेंगे इसक और फ्रेंड से मैं डिस्क्लेमर देना चाहूंगा कि यह एक एडुकेशनल परपस से वीडियो है कोई भी शेयर खरीदने और बेशने से पहले आप अपने फैनेशल एडवाजर जरूर मश्वरा करनें थैंक यू